आज हम पढ़ेंगे Mechanization of Agriculture के बारे में। तो Agriculture किसे कहते हैं? Agriculture ज़राअत को कहते हैं। और Mechanization of Agriculture का प्रोसेस कौन सा प्रोसेस होता है? इस प्रोसेस में मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स अडॉप्ट किए जाते हैं, यानी मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स को अब Agriculture में यानी ज़राअत में प्रैक्टिस किया जाता है ताकि प्रोडक्टिविटी या पैदावार ज़्यादा हो जाए। यानी जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हैं, जो ज़राई पैदावार है, यानी मुख्तलिफ़ किस्म की जो फसलें होती हैं और उनसे हासिल होने वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं, जो अशिया होते हैं, उनकी जो क्वांटिटी है और क्वालिटी है उसको ज़्यादा किया जा सके। किस तरीके से? Mechanization of Agriculture से। तो Mechanization of Agriculture में नई टेक्नोलॉजी का या नई टेक्निक्स का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि अगर हम इस इमेज में देखें तो यहाँ पे हमें मुख्तलिफ़ किस्म की मशीनरी नज़र आ रही है। तो ये मशीनरी मॉडर्न Agriculture में इस्तेमाल होती है, या हम ये कह सकते हैं कि खेती बाड़ी के नए तरीकों में मशीनरी का इस्तेमाल किया जाता है और इसे Mechanization of Agriculture कहा जाता है। तो अगर हम इसकी इम्पोर्टेंस की बात करें तो Mechanization of Agriculture के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, जिसमें से सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि मॉडर्न फार्मिंग मेथड से वक्त की बचत होती है। इसके अलावा एग्रीकल्चरल जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा होती है। जबकि इसके बरअक्स अगर हम ओल्ड फार्मिंग मेथड्स को देखें तो ओल्ड फार्मिंग मेथड्स में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था। इसके अलावा जो फार्मर्स थे उनकी बहुत ज़्यादा मेहनत और एनर्जी वेस्ट हो जाती थी और प्रोडक्टिविटी भी इतनी ज़्यादा नहीं थी। तो जब से मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स इंट्रोड्यूस हुए हैं Agriculture की फील्ड में तो प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा हो गई है। तो इस तरह से Agriculture की फील्ड में Mechanization को बहुत इम्पोर्टेंस हासिल है। और अगर हम इसकी इम्पोर्टेंस की बात करें तो ये प्रोडक्शन के लिए भी ज़रूरी है, यानी इस तरह के जो मॉडर्न तरीके हैं वो प्रोडक्शन या पैदावार के लिए भी ज़रूरी हैं। इसके अलावा किसी भी मुल्क की जो तरक्की है उसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है Agriculture. और अगर Agriculture में मॉडर्न तरीकों को अपना लिया जाए तो ऑटोमेटिकली उस मुल्क की जो डेवलपमेंट है वो भी ज़्यादा होगी। इसके अलावा इसका एक और फ़ायदा अगर हम बात करें कि इसका एक और फ़ायदा क्या है या एडवांटेज क्या है, तो ये डिक्रीज़ करता है यानी कम करता है pre and post harvest losses, यानी फसलों की कटाई करने से पहले और बाद में जो पुराने ज़माने में नुकसानात होते थे ओल्ड फार्मिंग मेथड से, तो अब जब से ये नए मेथड्स इंट्रोड्यूस करवाए हैं तो इस तरीके से जो लॉसेज हैं, जो नुकसानात हैं वो कम हो गए हैं। तो हमारा मुल्क चूँकि एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, पाकिस्तान चूँकि एक ज़राई मुल्क है और पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए Agriculture यानी ज़राअत बैकबोन का काम करती है, यानी ज़राअत से होने वाली जो इनकम होती है उसका हमारी मुल्क की इकोनॉमी या इक्तिसादी हालत पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। तो हमारे मुल्क में भी बाकी तरक्की याफ्ता ममालिक की तरह कोशिशें की जा रही हैं कि Agriculture यानी ज़राअत को ज़्यादा से ज़्यादा मॉडर्नाइज़ किया जाए ताकि जो प्रोडक्टिविटी है, एग्रीकल्चरल जो प्रोडक्ट्स हैं उनको इंक्रीज़ किया जा सके। तो हमारी हमारे कंट्री के अंदर Mechanization of Agriculture के लिए जो स्टेप्स उठाए गए हैं तो उनको हम वन बाय वन करके डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला स्टेप जो कि Mechanization of Agriculture के लिए अडॉप्ट किया गया यानी अपनाया गया हमारे कंट्री के अंदर, वो ये है कि प्लो करने के लिए यानी जो खेत वगैरह हैं तो उनमें हल चलाने के लिए और हार्वेस्टिंग, हार्वेस्टिंग किसे कहते हैं? जब फसलों को काटा जाता है तो उसे हार्वेस्टिंग कहा जाता है। तो प्लोइंग और हार्वेस्टिंग के लिए ट्रैक्टर्स का और मॉडर्न मशीनरी का इस्तेमाल करना ताकि कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा बड़े एरिए को प्लो किया जा सके यानी हल चलाया जा सके। इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा फसलें बहुत अच्छे तरीके से हार्वेस्ट की जा सकें। तो सबसे पहला स्टेप क्या है? मशीनरी का इस्तेमाल करना यानी ट्रैक्टर और दूसरी जो Agriculture में इस्तेमाल होने वाली मशीनरी होती है उसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना। तो हमारा मुल्क चूँकि एक डेवलपिंग कंट्री है यानी एक तरक्की पजीर मुल्क है, इसलिए जो फार्मर्स हैं यानी जो किसान हैं वो हर एक किसान के लिए ये पॉसिबल नहीं है, ये मुमकिन नहीं है कि वो ट्रैक्टर्स और इस तरह की हैवी मशीनरी को ख़रीद सके। तो इस मकसद के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ के फार्मर्स को लोन प्रोवाइड करता है यानी कर्जा जात देता है ताकि ज़राअत की बेहतरी के लिए इस तरह की मशीनरी को ख़रीदा जा सके। इस तरह से मशीनरी को इस्तेमाल करके पैदावार में इजाफा किया जा सकता है और हमारे मुल्क के अंदर इस प्रोसेस पे यानी इस स्टेप पे अमल कब से शुरू हो चुका है यानी ज़्यादा से ज़्यादा मशीनरी का इस्तेमाल किया जाता है अब हमारे मुल्क में भी। एक और स्टेप की बात करें तो वो स्टेप क्या है? वो स्टेप है use of tube wells. Agriculture के मेथड्स को बेहतर बनाने के लिए एक तरीका है ट्यूब वेल्स का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना। ट्यूब वेल्स का फ़ायदा ये होता है कि जब फसलों को पानी की ज़रूरत होती है तो ट्यूब वेल्स की मदद से वो पानी फसलों तक पहुंचाया जा सकता है। यानी जिन दिनों में पानी की कमी हो, जैसा कि बारिश की कमी की वजह से होता है, यानी पाकिस्तान को अगर हम देखें तो पाकिस्तान के कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे बारिश की कमी होती है, तो ऐसे इलाकों में ट्यूब वेल्स अपना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि अगर पानी की कमी भी होगी तो ट्यूब वेल्स की मदद से खेतों को सैराब किया जा सकेगा। यानी इरिगेशन का जो प्रोसेस होता है।
खेतों को जो पानी देने का प्रोसेस होता है, जो कि फसलों की नशोनुमा के लिए ज़रूरी होता है, यानी फसलें जो बढ़ती हैं तो उनके बढ़ने में पानी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इस तरह से ट्यूब वेल्स की मदद से ज़राई पैदावार में इजाफा किया जा सकता है। तो ट्यूब वेल्स भी क्या हैं? मॉडर्न फार्मिंग मेथड का एक तरीका है। अब हम एक और स्टेप की बात करते हैं, तो वो स्टेप क्या है? वो स्टेप है प्लांट प्रोटेक्शन। तो प्लांट प्रोटेक्शन बहुत सी टेक्निक्स इस्तेमाल होती हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं ताकि जो क्रॉप्स की यील्ड है, यानी जो फसलों की पैदावार है, वो ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाई जा सके। तो प्लांट प्रोटेक्शन में मुख्तलिफ़ किस्म के स्टेप्स इस्तेमाल किए जाते हैं जिसकी मदद से जो पौधे होते हैं वो रेजिस्टेंट वैरायटीज़ प्रोड्यूस की जाती हैं। रेजिस्टेंट का मतलब होता है कि उनके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के इंसेक्ट्स और जो डिजीज़ेज़ होती हैं वो फिर कम असर करती हैं। तो इस तरह के जो रेजिस्टेंट प्लांट्स होते हैं मॉडर्न Agriculture में उस तरह की प्लांट वैरायटीज़ को इस्तेमाल काश्त किया जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो पैदावार है वो हासिल की जा सके। इसके अलावा जो रेजिस्टेंट वैरायटीज़ होती हैं वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं पेस्ट्स के ख़िलाफ़। पेस्ट वो इंसेक्ट्स यानी कीड़े मकोड़े और एनिमल्स होते हैं जो कि फसलों को तबाह कर देते हैं। तो प्लांट प्रोटेक्शन में इस तरह की मॉडर्न टेक्निक्स इस्तेमाल की जाती हैं कि जो पौधे हैं वो रेजिस्टेंट वैरायटीज़ हों या पौधों की वैरायटीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन वैरायटीज़ हों ताकि उनके ऊपर पेस्ट्स और डिजीज़ेज़ यानी मुख्तलिफ बीमारियां हमला ना कर सकें। तो इस सिलसिले में हमारी जो गवर्नमेंट है यानी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है वो भी फार्मर्स की मदद करती है। वो मुख्तलिफ़ किस्म की फैसिलिटीज़ यानी सहूलियात फ़राहम करती है फार्मर्स को यानी किसानों को ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट प्रोटेक्शन की जा सके। तो इस सिलसिले में हुकूमत मुख्तलिफ़ किस्म की एडवाइजरी सर्विसेज फ़राहम करती है। एडवाइजरी सर्विसेज यानी किसानों को आगाह करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की आगाही मुहिम शुरू की जाती है और वो किसानों तक पहुंचाई जाती है मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्राम्स के ज़रिए यानी टीवी या रेडियो के प्रोग्राम के ज़रिए। इसके अलावा अखबारात या पम्फलेट वगैरह के ज़रिए किसानों को आगाह किया जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कौन से तरीके अपनाए जाएं या कौन से प्लांट्स इस्तेमाल किए जाएं जिनकी पैदावार ज़्यादा हो। इसके अलावा फसलों पे एरियल स्प्रे भी करवाया जाता है। तो हुकूमती सतह पे एरियल स्प्रे वगैरह करवाए जाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट प्रोटेक्शन की जा सके, यानी प्लांट्स को मुख्तलिफ़ किस्म के जो पेस्ट्स हैं, डिजीज़ कॉजिंग इंसेक्ट्स वगैरह हैं, उनसे बचाया जा सके। तो इस तरह के जो एरियल स्प्रे होते हैं वो आम जो किसान हैं वो उसको अफोर्ड नहीं कर सकते, यानी उसका ख़र्चा बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो इसलिए हुकूमती सतह पे इस तरह के इकदामात किए जाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा Agriculture की फील्ड में तरक्की लाई जा सके। इसके अलावा Mechanization of Agriculture के लिए हमारे कंट्री के अंदर बाकी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज़ की तरह एग्रीकल्चरल क्रेडिट दिया जाता है। एग्रीकल्चरल क्रेडिट किसे कहते हैं? क्रेडिट कहते हैं रकम को। तो एग्रीकल्चरल क्रेडिट का क्या मतलब होता है कि इसमें फार्मर्स को यानी किसानों को फाइनेंशियल रिसोर्सेज प्रोवाइड की जाते हैं, यानी माली मुआवनत की जाती है। रिसोर्सेज ज़राए, फाइनेंशियल माली यानी रकम फराहम की जाती है ताकि किसान ज़राअत में इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ़ किस्म के जो अशिया होती हैं, जैसे कि सीड्स हैं यानी बीज है, फर्टिलाइज़र्स हैं यानी खादें हैं जो कि फसलों की ज़रख़ेज़ी में इजाफ़ा करती हैं। इसके अलावा पेस्टिसाइड्स यानी ख़ास किस्म के केमिकल्स होते हैं जिसकी मदद से जो पेस्ट्स होते हैं यानी डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, इंसेक्ट्स और एनिमल्स वगैरह, तो उन पे काबू पाया जा सके। इसके अलावा ट्रैक्टर्स जो कि प्लोइंग यानी खेती बाड़ी में इस्तेमाल होते हैं, तो इस तरह की अशिया जो हैं वो फार्मर्स ख़रीद सकें और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी हासिल की जा सके। तो इस तरह से Mechanization of Agriculture में मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि ज़राई पैदावार में इजाफ़ा किया जा सके। तो आज हमने पढ़ा Mechanization of Agriculture के बारे में।